आद पढ़ेंगे इंडेक्स नम्बर इंडेक्स नम्बर इंडेक्स नम्बर तीन मेथड के माध्यम से कैलकुलेट किया जाता है नम्बर वान वेटेट वेटेट इंडेक्स नम्बर दुसरा है अन्वेटेट अन्वेटेट इंडेक्स नम्बर तीसरा है कास्ट आप लिविंग इंडेक्स नम्बर इंडेक्स नम्बर तो पहला देखेंगे वेटेड इंडेक्स नम्बर इसके बारे में खारमूले देखेंगे और वो कैसे कैलकुलेट करते हैं वो देखेंगे तो फर्स्ट नम्बर पे वेटेड इंडेक्स नम्बर वेटेड इंडेक्स नम्बर में देखेंगे पाथ प्रकार की मेथेड अपने को देखना है और उसमें आएंगा लैस्प्रे मेथड प्राइज इंडेक्स लैस्प्रे ऐसे रिडेक्स शेकन्ड आएगा पास्चे इंडेक्स पास्चे रिडेक्स नहीं थर्डाएगा पिसर्स फिसर्स इडियर इंडेक्स नंबर नेक्स ताइगा दर्बिश और बावले इंडेक्स नेक्स ताइगा है मार्शल एजवार्थ अब इसमें सबी के फार्मूले अपने को देखना है एक-एक मेथड को लेखे तो वेटेड इंडेक्स नमबर में फार्मूले पहले देखेंगे तो पहला फार्मूला आप इंडेक्स नमबर फार्मूला आप प्राइज इंडेक्स नमबर इसमें आगा पहला लेस्प्रेज प्राइज इंडेक्स नमबर तो यह फार्मूला लगाते समय अपने को ध्यान में रखना है कि फार्मूला इसका है प्राइज प्राइज प्रे मिधर का त्वर्मूला और प्राइज प्राह्त प्रे मिधर का मरान में रखना इन i प्राइज इंडेक्स नमबर इसका फर्मुला है P01 is equal to summation P1Q1 समेशन P0Q1 इंटो हंडेक्स नमबर इसका फर्मुला है इसर्स आइडियल इंडेक्स नमबर इसर्स आइडियल इंडेक्स नमबर तो इसर्स आइडियल इंडेक्स नमबर इस P01 is equal to square root । इन्टो पी आई लाइ इन्टो पी आई मेंस लास्प्रे मेथड का इंडेक्स और पास्चे मेथड का इंडेक्स फार्मूला तो इसमें आएगा यहां पर यह जहन में रखना है कि पीसर्स आईडियल इंडेक्स नंबर में एलाइ इन्टो पी आई करना है और यहां पर इन्टो हंड्रेट करना है तो यह इसका मतलब यह आएगा कि समेशन P1 Q0 डिवाइड बाइ समेशन P0 Q0 इंटो समेशन P1 Q1 डिवाइड बाइ समेशन P0 Q1 इंटो हंड्रेट यह हो गया फिसर्स आईडियल इंडेक्स नंबर उसके बाद में चाहू था यहां पर देखे थे चाहू थे नंबर में देखे थे डर्बिश एंड बावले नहीं तरह तो इसमें हैंगा इसका फार्मूलाइड नहीं पर देखे थे फार्मूला है पी जीरो वन एज इक्वल टू इसका मतलब होता है लैस्प्रे का फार्मूला पस्षे का फार्मूला इसको डिवाइड टू किये तो डर्बिश एंड बावले का फार्मूला मिलता है इसमें आगा लैस्प्रे का फार्मूला लिखेंगे और लैस्प्रे का फार्मूला समेशन पी वन क्यू जीरो डिवाइड बावाइ शमेशन पी जीरो क्यू जीरो प्लास समेशन पी वन क्यू वन डिवाइड बावाइड शमेशन पी जीरो क्यू वन डिवाइड बावाइड टू इन्टू हंडर्ड यह हो गया या उसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि समेशन पी वन क्यू जीरो डिवाइड बावाइड शमेशन पी जीरो क्यू जीरो प्लास समेशन पी वन क्यू वन डिवाइड बावाइड शमेशन पी जीरो क्यू यहां पे आएगा इसमें से यह वाला फर्मूला लगाना है अत्वा यह वाला फर्मूला इसको आएसे भी किया रहता है नेक्स्ट है पाच्वे क्रमां का मार्शल मार्शल अजवार्थ मेथड पी जीरो वन पी जीरो वन इसको बाच के टेङ fijते अरशए उम पी जीरो पी जीरो विए बाच ऍकी के इसमेशन पी 0 पीजिरो पीजिरो एसमेशन पी 0 q1 plus summation p0 q1 into 100 तो इस प्रकार से यह फार्मूले है यह फार्मूले के माद्धिम से calculate किया जाता है अभी आप यह जो फार्मूले है इतने सारे फार्मूले पाच फार्मूले अपने पास में हैं तो यह पाच फार्मूले अपने याद कैशे रखेंगे यह समस्या है अपने पास में तो इसको एक ट्रिक्स का अपन यूज करेंगे उस ट्रिक्स के माद्धिम से अपन यह फार्मूले याद रख सकते हैं तो वो ट्रिक्स क्या है तो उसके बारे में देखेंगे दिखें यहाँ पे जो भी पी क्यू वन जीरो यह जो दिया हुआ है तो जीरो का मतलब होता है बेशियर यहाँ जीरो बेशियर के लिए दिया जाता है और यहाँ पे जो वन दिया हुआ है यह होता है करंट इयर करंट इयर पी का मतलब होता है प्राइज अब यहाँ पे पी जीरो है तो इसका मतलब बेशियर प्राइज बेशियर प्राइज पी वन का मतलब होता है करंट इयर प्राइज करंट इयर प्राइज करंट इयर प्राइज क्यू जीरो का मतलब होता है करंट इयर प्राइज करंट इयर प्राइज करंट इयर प्राइज क्यू जीरो का मतलब होता है क्यू मिन्स कॉंटिटी पी जीरो अगर दिया है यह देखे यहां पे फार्मूले में दिया है पी जीरो पी वन क्यू जीरो क्यू जीरो क्यू जीरो क्यू जीरो क्यू जीरो क्यू जीरो क्यू आप अपने को यह जो पूरे फार्मूले हैं यह पूरे फार्मूले अगर पता नहीं है और अगर इंडेक्ष नंबर निकालना है तो किस प्रकार से उसका एक ट्रिक्स अपन याद रखेंगे उसको अपने को याद रखना है और वो ट्रिक्स को अपन देखेंगे क्या है तो अपने को क्या करना है कि जो भी इंफॉर्मेशन दिया जाता है जैसे एक एकजामपल दिया है और वो एकजामपल में बुला है कि आपने को ये दिया है इस प्रकार से कि एकजामपल दिया हुआ है और यहाँ पर एकजामपल में एक टेबल दिया हुआ है कि इस टेबल में कोमेडिटी दी हुई है कि मानके चलते हैं कि ये तीन प्रकार की कमेडिटी अपने को दिया है जिसको नाम A, B, C अपन देते हैं ये फॉर एकजामपल है और यहाँ पर प्राइज दिया हुआ है प्राइज म हर तो इसमें टू एर की प्राइज देगा टू एर की मींज एक बेश इयर मैंद और एककरन्ट एयर कि यहां पर कॉंटि यहां पर कॉंटिटी दिया हुआ है और कैसट आसम पर कहन पर दिया हुआ है तो यहां पर आएगा एकउच यहां PC कि कॉंटिटि ए democratic परते से अपने को ये डेटा एक्जम्पल में दिया हुआ है अब यहां पर मान के चलते हैं कि बेश यह अपना 2015 है और करंट यह है 2020 इसमें भी 2015 बेश यह दिया हुआ है और यह 2020 यह करंट यह दिया है तो प्राईज बेशेयर की प्राईज याने पी 0 हो गया और करंट यह की ऐने चाली जो यह है पूसकी प्राईज यहां पर दिया हुआ ह् तो यह हो जाएगा पी बेशन करंट यह क Проंट यह की quantity दिया वुआ है तो यह आ जैंगा Q0 और current year की quantity दिया हुआ है यह इस प्रकार से दे दिया आप अपने को इसका सम निकालना है यह एक जंपल दे दिया आपको इसका सम निकालना है तो अपन क्या करेंगे इस प्रकार से यहां से क्यालकुलेट करेंगे और उसका सम निकालेंगे यह calculation करना पड़ता है, तो पहले calculation करते समय अपन क्या करेंगे, कि इसको क्या करना है, ये tricks का अपन यूज कर रहे हैं, तो पहले अपने को P1, P0, P1, P0, इस प्रकार से लिखना है, P1, P0, P1, P0, फिर उसके बाद में लिखना है, Q0, Q0, ये दो बार लिखना है, Q0, Q0, और फिर आएगा Q1, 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 इस प्रकार से अपनने ये tricks का यूज किया, पहले क्या करना है, P1, P0, P1, P0, ये चार कॉलम में लिख दिया, उसके बाद में Q0, Q0, दो बार, और Q1, Q1, दो बार, इसका मतलब यह होता है, कि P1 से Q0 का multiplication किया ज अधाएगा, P1 का Q1 से multiply किया जाएगा, और P0 का Q1 से multiply किया जाएगा, जो भी multiply आएगा, उसका total करेंगे, तो यहां पए अपने को मिलेगा, कि समेशन P1, Q0, यहां पे इसका multiplication आएगा, summation P0 Q0 इसका multiplication आएगा summation P1 Q1 और इसका multiplication का total आएगा summation P0 Q0 अब ये tricks का use कैसे करना है ये जो दो कालम है ये दो कालम ये LI के formula में use में आएंगे LI का मतलब last pray index में use में आएंगे और ये जो दो कलकुलेशन है ये पास से के index में use में आएंगे तो यहाँ पे LI का मतलब होता है last pray index और PI का मतलब होता है past say index तो अभी आप देखिए यहाँ पे summation P1 Q0 summation P0 Q0 अब देखते हैं last pray मेथड में आप देखिए ये देखिए summation P1 Q0 summation P0 Q0 यह यहाँ पे दिया हुआ है यहाँ पे दिया हुआ है यह अपन ने किया है और पास से में अगर देखते हैं तो summation P1 Q1 summation P0 Q1 summation P1 Q1 summation P1 Q1 summation P0 Q0 हो गया आपके फर्मूले तयार अब आपको याद भी नहीं रहा तो यह ट्रिक्स आपने याद करना है यह ट्रिक्स याद करने के लिए P1 P0 P1 P0 Q0 Q0 दो बार और Q1 Q1 दो बार यह अगर अपने को लेस्परे का यहाँ पर फर्मूला मिल जाता है तो यहाँ यह और पास से का फर्मूला मिल जाता है तो इसके माध्यम से अपन बाकी के फर्मूले कर सकते हैं तो इस प्रकार से ये 500 फार्मुले अपने ये ट्रिक्स के माध्यम से तयार कर सकते हैं तो इसके लिए अपने को फार्मुले याद भी नहीं रहा और ये अगर ट्रिक्स आपके ध्यान में रहा तो उसके माध्यम से पूरे फार्मुले तयार हो जाते हैं अब इसमें time reversal test and factor reversal test ये भी देखा जाता है तो time reversal test ये देखने के लिए अपने को time reversal test जिसके बारे में पूछा गया है उसका formula लगता है तो वो formula इसमें input करना परता है जैसे अपने देखा कि मार्सल के लिए time reversal test अगर उसने बोला है और मार्सल के बारे में अगर उसने पूछा है कि time reversal test आप बताईए तो यहाँ पर आपन कर सकते है तो जैसे कि time reversal test time reversal test यह test का यूज करना है अपने को time reversal test का तो यहाँ पर time reversal test यह कुण से फार्मूले में satisfy होती है उसके लिए एक फार्मूला दिया हुआ है तो यहाँ पर लिखेंगे the following the following equation equation इक्वेशन सुट भी सैटिस्फाइड तो कुन से इक्वेशन में यह सैटिस्फाइड होता है तो उसका यहाँ पे दिया हुआ है P01 इन्टू P10 is equal to 1 तो उसका P01 and P10 उसका आंसर 1 आना चाहिए लास्त में तो यहाँ पे P01 तो P01 पहले लिखेंगे P01 P01 का फार्मूला लिखेंगे यह दिखेंगे अगर अपने को मार्सल इसमें फिसर आइडियल इंडेक्स नंबर को साटिस्फाइड करना है तो उसका फार्मूला लिखेंगे फिसर का P01 का फार्मूला क्या है P01 का P01 यह देखे P01 तो यह लास्त प्रे का इंडेक्स नंबर और पास्से का इंडेक्स नंबर इसका मल्टिप्लिकेशन किये तो अपने को फिसर का आइडियल इंडेक्स नंबर का फार्मूला मिल जाता है तो यहाँ पे यह देखेंगे ल लेस्परी का ये वाला फर्मूला ये वाला एलाई का तो यहांता है समेशन पी वन क्यू जिरो डिवाइड बाइ समेशन पी जिरो क्यू जिरो इंटू पास्य का लिखेंगे भी समेशन पी वन क्यू जिरो इसमें क्या बोला है पी जिरो इंटू पी जिरो क्यू जिरो इस एक्वल टू वन आना चाहिए तो यहां पे पी जिरो वन का फर्मूला ये वो गया इसर कर तके स्के बाद में पी 1-0 तो आप देखे यहाँ पे P10 लिए दिया हूँ यह का मतलब यह timing दिया हूआ है यहa P के बाद में जो 0 है तो यह क्या दिया है बेश यहर दिया है और One का मतलब करण्टीयर उता तो इसको मल्टिप्लाय करने के लिए पी वंजिर अपन यहां पे लिखा है यहां पर क्या है कि यहाँ पहले आ यहां और उसके बाद में बेशिएर बात में तो इसका मितलब यह होता है कि अपने को फार्मुला यही रहा है श्रिफ टाइम की राना करना का भीशिएर आएगा बेशिएर के वन और जिरो लिका है उसका टाइमिंग चेंज कर देंगे टाइम चेंज कर देंगे तो यहां पर पी जिरो आएगा यहां किव जिरो है तो किव वन आएगा क्योंकि अपन टाइम चेंज कर रहे हैं तो टाइम इंटर चेंज कर रहे हैं तो यहां पर आएगा यह पी जिरो है तो P1 आएगा और यहाँ पर Q0 है तो Q1 आएगा उसके बाद multiplication यहाँ पर भी वैसे होगा समेशन P0 आएगा और यहाँ पर Q0 आएगा यहाँ पर Q1 आएगा इस प्रकार से अब क्या करते हैं इस फर्मूले को मिलाते हैं एक जगह तो P01 into P10 is equal to दोनों फर्मूले को मिलाएंगे तिहाँ पर समेशन P1 Q0 समेशन P0 Q0 into समेशन P1 Q1 समेशन P0 Q1 समेशन P1 Q1 into समेशन P0 Q0 समेशन P1 Q0 इस प्रकार से यह फर्मूला लगा दिया अब यहां पर क्या करना है यहां पर टाइम हैं टाइम इंटरचेंज कि इंटरचेंज कर दिया यह यह और यह फर्मूला अपना बन गया अभी यहां से उसका answer a 1 आना चाहिए तो दिखी यहाँ पर यह है यह अपना P1 Q0 P1 Q0 नीचे में एक है P1 Q0 यह है यह कट गए उसके बाद P1 Q1 यह कट गए यहाँ पर P1 Q1 यह कट गए P0 Q1 यह है इधर आए P0 Q1 यह कट गए उसके बाद summation P0 Q0 यह तो summation P0 Q0 यह कट गए उसके बाद में उसका आएगा square root में 1 तो उसका answer आएगा 1 तो therefore P0 1 into P1 0 is equal to 1 तो इसमें तो इसमें तो इसमें तो इसमें पर आएगा इस प्रकार का अगर आंसर आता है तो वो साटिस्पाइब कहलाता है अन्यता यह अगर सभी नहीं कटेंगे तो वो साटिस्पाइब नहीं होगा उसके बाद में एक टाइम रिवर्सल टेस्ट हो गया तो आप देखेंगे दुसरी टेस्ट फेक्टर रिवर्सल टेस्ट दूसरी टेस्ट है फेक्टर रिवर्सल टेस्ट लगा के देखते हैं फिसर के फर्मूले को और इसमें फर्मूला इसके लिए फर्मूला इसके लिए फर्मूला अप्लाई करेंगे अप्लाई तो उसका फर्मूला क्या है इसका आंसर इतना आना चाहिए समेशन P1 Q1, समेशन P0 Q0 तो ये सैटिस्फाइ होगा, अन्यता सैटिस्फाइ नहीं होगा तो फीसर में लगाके देखते हैं, फीसर के फर्मूले में तो पहला आएंगा P01 P01 तो P01 के फर्मूले में स्कयर रूट में क्या है लास्परे का और पास्से का फर्मुला है यह देखिए लैस्प्रे का और पास्से का फर्मुला मल्टिप्लिकेशन है उसका यहाँ पे लिखेंगे लैस्प्रे का और पास्से का फर्मुला यहाँ पर P01 में तो यह यहाँ से लेता हूँ समेशन P1 Q0 समेशन P0 Q0 समेशन P1 Q0 समेशन P1 Q0 and समेशन क्या है P0 Q0 P0 Q0 into नशन P1 Q1 P0 Q1 समेशन P1 Q1 समेशन P0 Q1 अई दीखे पास्षे का फार्मूला समेशन P1 Q1 समेशन P1 Q1 समेशन P0 Q1 यह हो गया, अब इसमें क्या है, कि यह जो Q01 है, तो यहाँ पे quantity को चेंज करना है, quantity को चेंज करना है, थोड़ा सा ट्रिक्स आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पे P आया था, तो प्राइज पहले आया था, यहाँ पे Q है, तो प्राइज के जगह पे quantity आएगी, Q है तो, यहाँ पे Q01, तो जहाँ जहाँ पे P है, वहाँ वहाँ पे quantity हैंगे, तो यहाँ पे आएगा Q1, P0, Q के जगह पे P, और P के जगह पे Q, quantity पहले आएगा, Q01 है तो, यहाँ पे आएगा Q0, P0, इंटू, समेशन, यहाँ पे P1 है, तो यहाँ पे Q1 आएगा, और यहाँ पे Q1 है, तो यहाँ पे P1 आएगा, इसमेशन, यहाँ पे P है, तो Q आएगा, 0, 0 आएगा, और यहाँ पे Q है, तो P आएगा, 1, इसको दोनों को मिलाते तो P01 into Q01 is equal to P सर के फार्मूले को यहां पर है सल लिखेंगे समेशन P01 Q0 समेशन P0 Q0 into समेशन P1 Q1 समेशन P0 Q1 into समेशन Q1 P0 यहां पर समेशन Q0 P0 मल्टिप्लिकेशन समेशन Q1 P1 और यह आएगा समेशन Q0 P1 इसके बाद जो संख्या कटती है उसको काटेंगे संख्या कुट सी P1 Q0 यह देखिए P1 Q0 P1 Q0 P1 Q1 नहीं कटता नीचे में नहीं है P1 Q1 P0 Q1 यह उपर में है यह नीचे में है तो यह कटेंगे Q1 P1 नहीं है यहां बचा क्या है यह देखिए इसमें उपर वाली संख्या समेशन P1 Q1 और यह नीचे में है यहां पर समेशन P0 Q0 यह एक हो गए और इधर में है इन्टू समेशन Q1 P1 और यहां पर है समेशन Q0 P0 अब यहां पर देखिए समेशन P1 Q1 समेशन P1 Q1 समेशन P0 Q0 समेशन P0 Q0 तो स्केर रूट के बाहर अगर निकालना है तो इसमें यह जो बाहर में आएगा तो एक संख्या बाहर चली जाएगी तो यहां पर आगा समेशन समेशन P1 Q1 समेशन P0 Q0 अब अपनने देखा था इसका अगर यह अगर सैटिस्फाई है यह टेश्ट तो उसका आंसर P0 1 इंटू Q0 1 का आंसर क्या आना चाहिए P1 Q1 यह आगा समेशन P1 Q1 और नीचे में डिवाइट होना चाहिए P0 Q0 तो यहां पर आगा है P0 Q0 तो इसमें आगा इसमें आगा इसमें आए है तो तू तो देरफोर वार्वर्शल तेस्ट वेक्टर रिवर्शल टेस्ट देस्ट इंट साथिस्फाई इन पिसर्स इंडेक्श नमबर इनेक्श नमबर तो इस प्रकार से टेस्ट लगाई जाती है टाइम रिवर्सल टेस्ट और ये लगाने के बाद में फिर懂 केंग्श कोई से लगाई ना कोई आँ ये बीर्सल के लिए तो समेशन पिस नपील रिवर्सल टेस्ट अगर लगाना है वह सटस्वाई है ये देखने के लिए P01 into Q01 तो summation P1 Q1 divided by summation P0 Q0 यह उसका answer आना चाहिए तो अपने फिसर के बारे में test लगाया था factor reversal test and time reversal test तो इसमें अगर सभी फार्मूले में अगर अपने को लगाना है जैसे last pray का हो गया पास्षे का हो गया तो अपने को जो फार्मूला अपने इंडेक्स नंबर केलीए कळच लिए क्या था वह फार्मूला लेके अपनी को यहां पर एक Фक्टर रिवर्शल टेश्ट एन टाइम डिवर्शल टेश्ट लगाना अभी फीशांट का फार्मूला लिये थी लैस्प्रे का लैस्प्रे में अगर है टेश्ट लगाना ये टाइम डीवर्सल टेस्ट तो लस्प्रे का फारमूला लेना पड़ेगा पी जिरो वन इंटिु फिर उसको थाइम चेंज करना पड़ेगा इंटर टां इंटर offerings चेंज और वो पी वन जीरो करना पड़ेगा और दोनों फार्मूले को मिला के फिर देखेंगे कि उसका अंसर अगर वन आता है तो वो साटिस्पाई है अन्यता नाट साटिस्पाई कर लाएंगे